अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं TheDebate. बहनों भाइयों, यूनिफॉर्म सिविल कोड एक नए रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले की प्राचीर से प्रस्तुत किया है। इस बार नाम बदल दिया गया है। अब uniform civil code secular civil code के नाम से उन्होंने पुकारा है। क्या वाकई में इस बार भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार UCC या एससीसी जो भी सेकुलर सिविल कोड क्या लागू कर पाएगी? आज का विषय इसी पर आधारित है। बहनों भाइयों, अब तक हमने सुना था यूनिफॉर्म सिविल कोड, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले की प्राचीर से जो भी इस वक्त समान नागरिक संहिता देश में लागू है उसे प्रधानमंत्री ने कम्युनल करार दिया है और कहा है कि वो सांप्रदायिक है और धर्म के आधार पर, मजहब के आधार पर भेदभाव करने वाली है। किसी भी प्राइम मिनिस्टर का ये बहुत ही बोल्ड स्टेटमेंट है कि वो मौजूदा नागरिक संहिता को कम्युनल करार दे दें। अब इसको लेकर कल से एक बहस छिड़ गई है। बहस इस बात की है कि क्या वाकई में जो मौजूदा हमारा नागरिक संहिता है वो कम्युनल है और उसमें क्या खामियां हैं, और अगर सेकुलर सिविल कोड, जिसको यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम से हम सब प्रचलित बातों में जानते हैं, क्या उसमें कुछ ऐसे प्रावधान हैं कि जो वाकई में इसको सेकुलर करार देंगे? और ये क्या मौजूदा वक्त में BJP की जो स्थिति है केंद्र में, दिल्ली में, क्या वो इस कानून को पास कराने में कोई प्रतिबद्धता दिखाएंगे? वैसे UCC BJP का बड़ा ही प्रिय विषय रहा है, उसी तरह जैसे कश्मीर का विषय, जैसे Ram Mandir का विषय, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड BJP के कोर सब्जेक्ट का हिस्सा है। और ऐसी प्रचलित मान्यता थी और लोग मान रहे थे कि इस बार अगर BJP को उसी तरह की मेजॉरिटी आती है तो UCC इस बार लाया जाएगा। लेकिन दिल्ली में थोड़ा बहुमत का अभाव है, इसी कारण आप देखें तो पिछले कई ऐसे बिल थे जिन्हें सरकार को वापस लेना पड़ा या फिर वो सेलेक्ट कमेटी या जेपीसी को चले गए। और UCC भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। क्या UCC, जिसका नया नाम प्रधानमंत्री ने सेकुलर सिविल कोड रखा है, क्या वो आने वाले वक्त में सदन में बिल को प्रस्तुत किया जाएगा? और क्या वाकई में इस देश में सेकुलर सिविल कोड लाया जाएगा, उसकी कोई आवश्यकता है? BJP का मानना है हाँ, इसकी जरूरत है, क्योंकि ये धार्मिक आधार पर भेदभाव करता है और कम्युनल है।
आज सुबह MAyawati का एक पहला गंभीर बयान आया इस पे। वैसे नॉर्मली Congress ने इसकी आलोचना की थी, लेकिन इस दृष्टिकोण से नहीं की थी जिस दृष्टिकोण से MAyawati ने की। मैं आपको उनका ट्वीट भी दिखा रहा हूं। MAyawati ने कहा कि बाबा साहब के द्वारा लागू संविधान में एक समान सम्मान के धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत का पालन क्या BJP नहीं करती है? क्या वो बाबा साहब का संविधान नहीं मानती है? क्या वो धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत का पालन नहीं करती है? MAyawati ने इस पर बाबा साहब को आगे करके BJP को घेरने की कोशिश की है कि क्या वो संविधान बदलना चाहते हैं, लेकिन ये वर्ड उन्होंने इस्तेमाल नहीं किए, पर उनके इस बयान का लब्बोलुआब यही था। यानी आने वाले दिनों में ये अगर आ, बिल प्रस्तुत किया जाएगा तो एक बहुत बड़ी डिबेट और चर्चा का विषय बनेगा। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने एक बात कही है, उस बात को भी फोकस करने की जरूरत है। उन्होंने ये कहा कि इस पर सुप्रीम कोर्ट के भी कई आदेश आ चुके हैं और इस पर पूरे देश भर में डिबेट की आवश्यकता है, लोग अपने अपने विचार प्रस्तुत करें। यानी एक संभावना उन्होंने पूरी व्यक्त की है कि एक वाइडर कंसल्टेशन में केंद्र की सरकार जाएगी इसके पहले कि उसे लोकसभा में या राज्यसभा में प्रस्तुत करें। तो वाइडर कंसल्टेशन अगर हुआ तो जो सबसे बड़ी समस्या बनते हैं वो बनेगी टीडीपी और जेडीयू। उनके यहाँ से ज़्यादा परेशानी आएगी। क्यों? क्योंकि उनको वोट भी चाहिए माइनॉरिटीज़ के, और माइनॉरिटीज़ में इसको लेकर, UCC को लेकर किस प्रकार के विचार हैं ये सामने आ चुके हैं। तो काफ़ी इसमें पेचीदगियां हैं। तो आज हम इसकी खुली चर्चा करेंगे, uniform civil code oblique secular civil code या मौजूदा नागरिक संहिता क्या जरूरी है। आज चर्चा इसी विषय की होगी। आप कुछ स्टेटमेंट सुन लें।
सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं, वो सिविल कोड सचमुच में तो एक प्रकार का कम्युनल सिविल कोड है। ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है। अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो।
कि समाजवादी समाज बने, सबके हिस्सेदारी हो, हमारा समाज समृद्ध बने। ये नहीं कि कुछ लोगों के हिस्से में सब कुछ आ जाए। हर जाति को उसका अधिकार मिले, उसको सम्मान मिले, ये आज के समय की जरूरत है।
अब देश की जरूरत है। निश्चित तौर से माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो कहा कि 40 करोड़ से हम 140 करोड़ हो गए, तो अब बहुत कुछ बदल रहा है और बहुत कुछ बदलना चाहिए।
हमें संविधान ने अधिकार दिए हैं अपने धर्म को मानने के। संविधान जो हमें अधिकार, हमारा संरक्षण कर रहा है अधिकारों का, हम उस अधिकारों के ऊपर हर वक्त अतिक्रमण प्रधानमंत्री करना चाहते हैं।
तो बहनों भाइयों, आज की परिचर्चा को आगे बढ़ाएंगे। समीर सिंह UTTAR PRADEsh में BJP के प्रवक्ता हैं, प्रदीप सिंह UTTAR PRADEsh में Congress कमेटी के प्रवक्ता हैं, आईपी सिंह Samajwadi Party के प्रवक्ता हैं, ब्रजेश शुक्ला जी बहुत ही जाने माने पत्रकार, डॉक्टर एम एच खान मेरे साथ मौजूद हैं और मतीन खान मुस्लिम लीग के अध्यक्ष और VIRENDRA SINGH जी हमारे स्टेट हेड। शुक्रिया और धन्यवाद इस महत्वपूर्ण सामाजिक चर्चा पर और राजनीतिक चर्चा का हिस्सा बनने के लिए। समीर सिंह जी, क्यों चाहती है भारतीय जनता पार्टी की एक एक करके कोई ना कोई ऐसी कंट्रोवर्सी उत्पन्न हो जिसकी वजह से इस तरह?